आईए आपको बताएं कि इन तिलहनी फसलों की कटाई कब और कैसे की जाए किसान भाईयों राई, तोरिया और सरसों की कटाई तब करें जब 75 फीसदी फलियां सुनहरे पीले रंग की हो जाए इस समय अधिकांश बीज दो अंगलियों के बीज दबाने से फट्ती नहीं है और इसी समय तेल की मात्रा भी अधिक होती है आपको बता दें कि कटाई का कार्य सुबह में ही करना चाहिए क्योंकि राग की ओस से भींगी फलिया फट्ती नहीं है हरी फलियों की कटाई से उपज और तेल दोनों की मात्रा में कमी आती है अब आप कटे हुए पौधों को इकठा करके सुखा ले और गहाई के बाद बीजों को उसाई करके साफ कर ले अब बारी आती है भंडारण की आपको बता दें कि सुरक्षत भंडारण के लिए बीज में नमी की मात्रा आठ प्रतिशत से कम होनी चाहिए तो किसान भाईयों हमारे इस पूरे भाग में आपने देखा कि किस तरह से राई, तोरिया और सरसों की वग्यानिक विधी से खेती कर आप उन्नत पैदावार ले सकते हैं